तो दोस्तो आज हम राजस्तान से एटी के लिए 25 इंपोर्टन प्रश्णों को बार बात करेंगे और यह सबी प्रश्ण किसी ना किसी एक्जाम में पुछेंगे प्रश्ण हैं इसलिए वीडियो में आपन तक ज़रू बने रे तो चरू वीडियो को शुरू करते हैं तो आपका पहले स्वाल है कि रूपाहाली और सुनरी या सुनरी या सुनरी चपाई राजस्तान के किन जलो में परसिद हैं क्या प्रश्ण है वापस बढ़े गवार कि रूपाहाली और सुनरी या सुनरी चपाई राजस्तान के किन जलो में परसिद हैं तो वजले हैं किसंग्रड, चितोडगड और कोटा इन तीनों जलों में रूपहाली और सोनारी छपाई जो हैं वो परसिद हैं तो दोस्तों आपको 25 परसिद दी जाएंगे जिसमें से आपने कितने परसिद हैं वो में लाश्ट में कमेंड में जुरूर बताए जिसी के आपकी preparation होते रहेगी तो अगला प्रूशन दिखते हैं अगला स्वाल है कि राजसतान की किस जिले की black pottery, फूल दानो, प्लेटों और मटकों के लिए परशिद हैं Most important है तो क्या प्रिस्टन है कि राज़स्तान के किस जले की black pottery फूल दानों, प्लेटों और मटकों के लिए परसिध हैं तो जला है कोटा ठीक है कोटा जले की black pottery जो है वो फूल दानों, मटकों और प्लेटों के लिए परसिध हैं अगला स्वाल है कि आजम और जाजम प्रेंट राजस्तान के किस जिले का परसिद हस्त सिल्प है और ये प्रिशन बहुत बार एक्जाम पुछा भी गया है इसलिए इस प्रिशन को आपको रट लेना है क्या प्रशने कि आजम और जाजम प्रिंट राजस्तान के किस जिले का परसिद हस्त जिल्प है तो आपको याद रखना है ये परसिद हस्त जिल्प है चितोडगर जिले का अगला स्वाल हैं कि जैपूर में मिनाकारी की कला महराजा मान सिंग द्वारा खालिस्तान से लाई गई थी क्या पुछने कि जैपूर में मिनाकारी की कला जो है वो महराजा मान सिंग द्वारा खालिस्तान से लाई गई तो कहां से लाई गई थी वो आपको बताना है तो ये लाई गई थी लाहोड से अगला स्वाल हैं कि चांदी के आबुष्णों की तारकसी के लिए राजस्तान का कौन सा अस्तान है जो परसिद है ये भी प्रिशन बहुत बार एक जाम बुचा गया है इसलिए इस प्रिशन को भी आपको रट लेना है तो क्या प्रिशन की चांदी के आबुष्णों की तारकसी के लिए राजस्तान का कौन सा अस्तान है जो परसिद है तो वरस्तान है नाथ दवारा अगला स्वाल हैं कि कृपाल सिंग सेखावत का संबंद है तो कृपाल सिंग सेखावत का जो संबंद है ये सम्मद्ध है राजस्तानी ब्लू पॉर्टरी से अगला स्वाल है कि स्रीलाल जोसी का सम्मद्ध किस्से है और ये भी प्रिशन परिक्षाम आ सकता है कि स्रीलाल जोसी का सम्मद्ध जो है वो किस्से है तो उनका सम्मद्ध है पर से अगला स्वाल हैं कि उदेपूर में भारतिय लोक कला मंदल की स्थापना खालिस्तान ने की थी मंदल की स्थापना खालिस्तान ने किस ने की थी वो आपको बताना है तो उसकी जो स्थापना की थी वो की थी देविलाल सामर्ने देविलाल सामर ने क्या किया? देविलाल सामर ने उदेपूर में बारती लोकला मंदल की स्थापना की थी अगला सवाल है कि मिनाकारी की थेवा कला के लिए राजस्तान का कौन सा अस्तान है जो प।रसिद है? बज़ फिम्परकशने ये प्रिशन एक्जाम में आ सकता है कि मिनाकारी की थेवा कला जो है वो राजस्तान का थेवा कला के लिए राजस्तान का कौन सा अस्तान है जो परसिद है तो वो अस्तान है परताब गर्ड अगला स्वाल है और ये दस्वा स्वाल है कि राजस्तान का कौन से जिला अजर्क प्रेइनट के लिए परसिद है ये प्रेशन बहुत बार एक्जाम पुछा गया है और ये आज की क्लास का very very most निपरण गशन है और इस प्रेशन को आपको रट लेना है और कुछ भी करके याद कर लेना है क्या प्रशने के राजस्तान का कौन से जला अजरक प्रिंट के लिए परसिद है तो वह जला है बाड़मेर जो अजरक प्रिंट के लिए परसिद है अगला स्वाल है कि उस्ता कला के विकास के लिए उस्ता कैमल हाइड के अंदर की स्थापना उस्ता कैमल हाइड के अंदर की स्थापना जो की गई थी वो उस्ता कैमल हाइड के अंदर की स्थापना जो की गई थी वो उस्ता कैमल हाइड के अंदर की स्थापना जो की गई थी most important journey और ये पृष्टने एक्जाम या सकता है इसलिये इस पृष्टन को ब्यापको रट ले ना है क्या पृष्टने की वक अलाकार जो विकानेर के पषिद अंधा मतहरण परिवार से सम्वनित है, तो वक अलाकार कौन सा है मोस अलाधेर पृष्टने और ये प्रिष्ण बहुत बार एक्जाम पुछा भी गया है इसलिए इस प्रिष्ण को आपको रट लेना है क्या प्रिष्ण है कि चंदुजी का गड़ा और बोड़ी का मा इस्थान है जो किस लिए परसिद है तो ये जो इस्थान है ये इस्थान पर सिदे तीर बनाने के लिए अगला स्वाल है कि मोती भारत किस जिले में पारंप्रिक कड़ाई का नाम है क्या है कि मोती भारत जो है वो किस जिले में पारंप्रिक कड़ाई का नाम है तो ये नाम है जालोर जले का ठीक है जालोर जले में पारंपरिक कड़ाई का नाम क्या है मोती भारत अगला स्वाल है कि किस लोकला के निर्माण का पुस्तेनी वेवसाई केवल चितोड़गर जले के ग्राम बसी में ही देखा जाता है क्या प्रशन है कि किस लोकला के निर्मान का पुस्तेनी वेवसाय जो है वो केवल चितोडगर जिले के ग्राम बसी में ही देखा जाता है तो वो लोकला कौन सा है तो वो लोकला का निर्मान है कावर्ड ठीक है कावर्ड लोकला के निर्मान का जो पुस्तेनी वेवस है जो है वो केवल चितोड़ गर जले के ग्राम बसी में ही देखा जाता है अगला स्वाल है कि राजस्तान की किस रियास्त ने ब्लू पोर्टरी को सरक्संद दिया तो ब्लू पोर्टरी को जो सरक्षन दिया था वो दिया था जैपूर ने अगला स्वाल है कि राज समझ जले में स्थेत मौले लगाओं किस लोग कला के लिए विख्यात है और ये भी पृष्णा एक्जाम आसकता है तो ये विख्यात है मरण मय मौर्थी कला के लिए पृष्णा थे कौन सा गाओं तो मौले लगाओं जो राज समझ जले में स्थेत है अगला स्वाल है कि पारंपरिक कलाकार मांगिलाल मिस्त्री किस चेतर में परसिद है Most important reason क्याप्च ने कि पारमपिक कलाकार मांगिलाल मिस्ट्री जो है वो किस चेतर में परसिध है तो मांगिलाल मिस्ट्री जो है ये परसिध है कावट चेतर में अगला 이런 कि माराजा स्कूल आफ अर्ट्स और अंड क्राफ्ट्स की स्थापना किस राजस्थानी सासक द्वारा करवाई गई क्याप्रशने कि महाराजा स्कूल आफ आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स की जो स्थापना किस राजस्थानी सासक द्वारा करवाई गई थी तो इसकी जो स्थापना करवाई गई थी वह करवाई गई थी सवाई राव सिंग द्वारा और यह पृष्टना एक्जाम में आसकता है इसलिए इस पृष्टनों भी आपको लेना है अगला स्वाल है और यह बीस वह स्वाल है कि राजस्तान में पाई जाने वाली उस्ताकला क्या है most important तो राज़ष्थान में पाई जाने वाले उस्तागला क्या है वो आपको बताना है। retrouve अग्ला स्वाल है। और ये ऐसे वाल भी exam बूजर जाते हैं इसलिए इस परशन को भी आपको रहरट लेना है कि राजस्तान का कौन सा सहर है जो black potter के लिए परशिद है तो वगा सहर है सवाई Madison जो black potter के लिए परशिद है अगला स्वाल है कि निर्मिकित में से कौन सा सहर नम्दा बनाने के लिए परसिद है तो कौन सा सहर है जो नम्दा बनाने के लिए परसिद है तो वह सहर है टॉंक टॉंक सहर वह सहर है जो नम्दा बनाने के लिए परसिद है अगला स्वाल है कि राजस्तान का राजसोनी परिवार अबुसन निर्माण की निम्लिकित में से किस कला से समंदित हैं क्या प्रशन है वापसे बड़ेगार कि राजस्तान का राजसोनी परिवार जो है तो अबुसन निर्माण की निम्लिकित में से किस कला से समंदित हैं तो ये समंदित है थेवा कला से ठेवा कला से समंदित है कौन सा परिवार तो रात सुनी परिवार और यह ऐसे भी प्रिशना एक्जाम बुझे जा सकते हैं तो इस प्रिशन को भी आपको रट लेना है ठीक है अगला स्वाल है कि कौन सा कूड है जो सुमिलित नहीं है तो वह युग में बताना है जो सुमिलित नहीं है अस्तकला और इस्तान से मेल नहीं खाता है वह युग में बताना है तो वह यक्म है मामा जी के घोड़े बसंदगड ये जो घस्तकला है और इस्तान है ये सई मेल नहीं खाते है ये सई समेलित नहीं है इसलिए आपका राइट हैं सो जाएगा अप्सन नमर ए अगला स्वाल है और ये लाश्ट स्वाल है कि ऊट की खाल पर स्वार नहीं नकासे का कार Tag किस नाम से किया जाताございます दोस्तो आपको पच्चिस परसंदीर है जिसमें से आपने कितने परसंद चाहिक हैं वो में जल्दी से जल्दी कमेंट कर जबर बएए जुरू बताए और अगर आपके लिए वीडियो थोड़ा भी हाल पूसा भी दूआ दो वीडियो को लाइक और चैनल प्रेश चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बैल आइकन को प्रेस कर लिजे सेगी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी धन्यवाद